hi friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है RASOI VIBHA KI। तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली रेसिपी, जिसे आप घर पे बहुत आसानी से और बहुत जल्द बना सकते हैं। कभी आपके बच्चे केक खाने की जिद करें तो आप इस केक को बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो आज मैं इडली मेकर में केक बनाने वाली हूँ, जिसे आपको बनाने में बहुत आसानी होगी और बहुत जल्द बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार बना लेंगे तो हर रोज़ बनाएँगे। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं।
तो चलिए इस बॉल में हम सबसे पहले डालेंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है एक कप सूजी, और सूजी मैंने पतला वाला लिया है। आप यहाँ पे कोई भी सूजी इस्तेमाल कर सकते हैं। डाल देंगे इसमें। और यहाँ पे लिया है एक कप मैदा। सूजी और मैदा की क्वांटिटी मैंने बराबर लिया है, तो इन्हें भी डाल देंगे इसमें। और यहाँ पे हमने लिया है आलमंड्स। आलमंड्स की जगह पे आप काजू भी ले सकते हैं। तो चलिए डाल देंगे इसे। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच आलमंड्स लिया है। और यहाँ पे डालेंगे एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर। और यहाँ पे डालेंगे एक छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। और इसमें डालेंगे हम एक बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल की जगह पे आप बटर भी ले सकते हैं, घी भी ले सकते हैं। तो चलिए डाल देंगे इसे। और यहाँ पे हमने लिया है एक कप पिसा हुआ चीनी। अगर आप बिना पिसा हुआ चीनी इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें तो आधा कप ले। तो चलिए इस चीनी को डाल देंगे इसमें। तो अब यहाँ पे डालेंगे हम चार बूंद वनीला एसेंस। अब इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे इसमें। तो सारी चीजों को मैंने अच्छे से मिला लिया है इसमें। तो यहाँ पे हमने लिया है दो बड़े चम्मच हर्शी सिरप। ये बाजार में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। तो इस केक को चॉकलेटी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हर्शी सिरप का इस्तेमाल किया है। तो चलिए डाल देते हैं इसे। और इसी के साथ इसमें डालेंगे हम एक कप दही। ये घर का जमाया हुआ ताज़ा दही है, तो इसमें खट्टा दही इस्तेमाल नहीं करना है, बिल्कुल मीठा वाला दही इस्तेमाल करना है। तो चलिए डाल देंगे इसे इसमें। तो यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच दूध का मलाई। तो चलिए इसे भी डाल देंगे इसमें। तो अब इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे इसमें। इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ा सा गाढ़ा है, तो इसमें अब हम दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है बॉईल किया हुआ दूध। तो ये न ज्यादा ठंडा है और न ज्यादा गर्म है। तो चलिए डाल देते हैं इसे हम। तो इसमें हम दूध थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसका अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पे घोल हमने तैयार कर लिया है। तो इस घोल की कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा देती हूँ। बिल्कुल इतना ही गाढ़ा रखना है, इसे ज्यादा पतला नहीं करना है।
और इसे लगातार चलाते हुए पाँच मिनट तक अच्छे से फेंट लेना है और इसे एक ही डायरेक्शन में अच्छे से फेंटेंगे। तो इसे मैंने पाँच मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है। तो इसे हम कवर करके दस मिनट के लिए छोड़ देंगे और ये दस मिनट के बाद थोड़े से और गाढ़ा होगा, क्योंकि सूजी जो है थोड़ा सा पानी को सोखता है, इसलिए इसकी कंसिस्टेंसी हम दूध डाल के फिर से तैयार कर लेंगे। तो चलिए इसे हम कवर कर देते हैं और 10 मिनट के लिए रेस्ट होने देते हैं। तो 10 मिनट हो चुका है तो हम देख लेते हैं। तो देखिए हमारा घोल जो है थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा दूध और डालेंगे। हमने चार चम्मच दूध डाल दिया है। तो चलिए थोड़ा सा दूध मिलाकर मैंने इसका फिर से घोल तैयार कर लिया है। बिल्कुल इसका इतना ही कंसिस्टेंसी रखना है, न ये ज़्यादा गाढ़ा हो और न ज़्यादा पतला हो। तो इसे हम थोड़ा सा और फेंट लेंगे। जितना अच्छे से आप घोल को फेंटेंगे उतना ही आपका केक परफेक्ट बनेगा और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार बना लेंगे तो यकीन मानिए आप इसे हर बार बनाएँगे, क्योंकि ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बनाने में बहुत कम समय लगता है। आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। जब आपके बच्चे केक खाने का जिद करे तो आप इसे घर पे झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं, बिना झंझट, बिना परेशानी के। अगर ज्यादा ये पतला हो जाए तो इसमें फिर से मैदा या सूजी डालकर घोल तैयार कर लें। तो यहाँ पे हमने लिया है इडली मेकर। तो सबसे पहले हम इस इडली मेकर को तेल से ग्रीस कर लेंगे, सबको आराम से लगा लेंगे, हाथ से लगा लेंगे या ब्रश से भी आप लगा सकते हैं। सारे खाने को हमने तेल से ग्रीस कर लिया है। तो अब इसमें हम घोल डालेंगे। इसमें घोल आप ज्यादा ऊपर से भरना नहीं है, थोड़ा सा कम ही रखना है, बिल्कुल इतना ही रखना है। तो सारे मेकर में मैंने घोल को डाल दिया है। तो अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे इडली मेकर में हमने टोटल एक लीटर पानी मैंने डाल दिया था इसमें बॉईल होने के लिए। तो अब इसमें हम डालेंगे ये अपना घोल तैयार किया हुआ और इसे 15 से 20 मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। तो यहाँ पे 20 मिनट हो चुका है, तो हम देख लेते हैं। वाह, देखिए कितना बढ़िया बन के तैयार है। तो गैस को हम बंद कर देते हैं और इन्हें ठंडा होने देते हैं। इडली मेकर से इसे हम तब निकालेंगे जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद ये बहुत आसानी से निकल जाता है। तो मैं आपको एक दिखा देती हूँ, आप इसे बहुत आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो सबको हम निकाल लेते हैं। तो ये है ना बिल्कुल बनाना आसान। यहाँ पे हमारा थोड़ा सा घोल बच गया है, तो इसे हम बाद में बना लेंगे। मैं आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ, देखिए।
ये बिल्कुल हल्का और स्पंजी है। ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आज की हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye.